मीशो, अमेज़न और फ्लिपकार्ट के बाद भारत में सबसे तेज़ी से उभरने वाली ई कॉमर्स वेबसाइट में से एक है। अगर आप मीशो में delivery boy का जॉब करना चाहते हैं तो आज की ये video सिर्फ और सिर्फ आपके लिए है, तो इस video को अंत तक ज़रूर देखिएगा। पर video शुरू करें उससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि इस चैनल को भी सब्सक्राइब करके साथ में आने वाले बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि आप किसी भी लेटेस्ट video की लेटेस्ट अपडेट मिस ना कर सकें। So let's get started. यहाँ पर हम बात करते हैं क्या-क्या रिक्वायरमेंट्स होंगी अगर आप मीशो में delivery boy की जॉब करना चाहते हैं। तो सबसे पहली रिक्वायरमेंट जो आपकी होगी वो ये होगी कि आपकी एज 18 साल से अधिक होनी चाहिए। अगर आप 18 साल से कम हैं तो आप इस जॉब को नहीं कर सकते। दूसरी चीज़ कि आपके पास आपका डीएल यानी कि ड्राइविंग लाइसेंस मौजूद होना चाहिए। इसी के साथ में आपके पास आपकी एक पर्सनल बाइक होनी चाहिए जिसके थ्रू आप जितने भी प्रोडक्ट्स होंगे उनको डिलीवर करेंगे। साथ ही हेलमेट होना चाहिए और जो बाइक होगी उसके सारे डॉक्यूमेंट्स आपके कंप्लीट होने चाहिए। इसी के साथ में यहाँ पर अगली चीज़ की आप कम से कम हाई स्कूल पास होने चाहिए और आपको बेसिक इंग्लिश की नॉलेज होनी चाहिए ताकि जो भी प्रोडक्ट आए उस पर जो भी नाम लिखा हो आप उसे आसानी से डिलीवर कर सकें। आपके पास एक पर्सनल मोबाइल फ़ोन होना चाहिए जिससे आप कस्टमर से कॉल करके संपर्क कर पाएंगे कि आप कहां पर मौजूद हैं और हमें कहां पर आना है। साथ ही आपके पास आपका आधार कार्ड, पैन कार्ड और वो बैंक अकाउंट होना चाहिए जिसमें आप अपनी सैलरी को लेंगे। अब इन सारे डॉक्यूमेंट्स को लेकर आपको जाना कहाँ है तो इसकी बात करते हैं, कैसे आप मीशो में delivery boy की जॉब कर सकते हैं। एक्चुअली यहाँ पर अगर हम बात करें तो मीशो अपने प्रोडक्ट्स को खुद डिलीवर नहीं करता है, वो डिलीवर करने के लिए थर्ड पार्टी कंपनियाँ जो लॉजिस्टिक्स कंपनियां होती हैं उनका सहारा लेता है। जैसे आपका ई कार्ट हो गया या फिर डिलीवरी हो गया या फिर इंडियन एक्सप्रेस हो गया, ये कुछ ऐसी कंपनियां हैं जिनके थ्रू मीशो अपने प्रोडक्ट्स को डिलीवर कराता है। तो अगर आप इन कंपनियों में जाकर जॉब करते हैं एज अ delivery boy तो आप मीशो के प्रोडक्ट्स को डिलीवर कर सकते हैं। इसमें आपको केवल मीशो के प्रोडक्ट्स नहीं मिलेंगे, इसमें आपको अमेज़ॉन के भी प्रोडक्ट्स मिलेंगे और इसमें आपको फ्लिपकार्ट के भी प्रोडक्ट्स मिलेंगे। इन सभी कंपनियों के लिए रिक्वायरमेंट लगभग सेम है, जो जो चीज़ें मैंने आपको पहले बताई हैं। तो ये सारी चीज़ें अगर आपके पास ऑलरेडी मौजूद हैं तो आप गूगल पर सर्च कर सकते हैं जिस भी कंपनी में जॉब करना चाहते हैं। आप डिलीवरी में करना चाहते हैं, इंडियन एक्सप्रेस में करना चाहते हैं या फिर ई कार्ट में करना चाहते हैं, तो आपको उस कंपनी का नाम प्लस वहाँ पर अपने सिटी का नाम करके सर्च करना होगा। जैसे मैं अगर अपने सिटी की बात करूँ तो ई कार्ट ऑफिस लखनऊ में सर्च करता हूँ तो मेरे आसपास जितने भी ई कार्ट के ऑफिसेस हैं वो मुझे मेरे स्क्रीन पर दिखाई देंगे। मैं गूगल मैप के थ्रू उन तक पहुंच सकता हूं या फिर उनका कॉन्टैक्ट नंबर लेकर डायरेक्ट भी उनसे कॉल करके पूछ सकता हूं कि क्या delivery boy के लिए आपके वहां रिक्वायरमेंट है। बेसिकली इन कंपनियों में delivery boy की रिक्वायरमेंट होती रहती है क्योंकि कोई बंदा कभी नहीं आया या फिर कोई लेट हो गया या फिर कई बार ऐसे एरिया के प्रोडक्ट आ जाते हैं जहां तक कोई delivery boy अभी तक नहीं जाता है, तो वैसे सिचुएशन में इन कंपनियों को लगातार delivery boy की रिक्वायरमेंट रहती है, तो आप इन कंपनियों से डायरेक्ट कांटेक्ट करके एज अ delivery boy काम कर सकते हैं। तो इन कंपनियों के सैलरी स्ट्रक्चर की बात करें तो ये कंपनियां ऐसी होती हैं कि जो दो तरीके से आपको सैलरी देती हैं। पहली तो वो होती है कि आप डायरेक्ट मंथली बेसिस पे काम कर सकते हैं कि दस हज़ार या बारह हज़ार रुपये पर मंथ आपको दिए जाएंगे, उसमें पेट्रोल का खर्चा भी आपको कंपनी देगी। या फिर दूसरे केस की बात करें तो यहाँ पर आपके पास ऑप्शन आता है कि पंद्रह से लेकर बीस रुपये पर पैकेट के हिसाब से आपको कंपनियां देती हैं और उसी में आपको पेट्रोल भी मैनेज करना होता है अपना। तो ये कुछ स्ट्रक्चर होता है इन कंपनियों का आपको पेमेंट करने का। ओके गाइस, ये थी एक छोटी सी video कि आप मीशो में delivery boy कैसे बन सकते हैं। अगर video अच्छी लगी हो तो video को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। मैं मिलता हूं आपको नेक्स्ट video में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।